Hello friend, welcome to study news. आज हम इस वीडियो में दुनिया के पहले लकड़ी के उपग्रह के बारे में जानेंगे। सो let us start. यूरोपीय अंतरिक्ष एजेंसी ने इस साल के अंत तक दुनिया के पहले लकड़ी से बने उपग्रह WISA Woodsat को पृथ्वी के ऑर्बिटर में लॉन्च करने की तैयारी की है। इस satellite को newzeland के माहिया पेनिनसुला कॉम्प्लेक्स से लॉन्च किया जाएगा। इसे Rocket Lab इलेक्ट्रॉन रॉकेट के साथ लॉन्च किया जाएगा। इस satellite को finland में ही बनाया और डिज़ाइन किया गया है। ये लगभग 500 से 600 किलोमीटर की ऊंचाई पर परिक्रमा करेगा। WISA Woodsat satellite plywood से बना हुआ है, जिसका आकार बक्से की तरह है और इसके बाहरी हिस्से के कोनों पर एल्यूमीनियम का उपयोग किया गया है और सेल्फी स्टिक भी धातु की बनी हुई है, जिस पर कैमरा लगा हुआ है। कैमरे के ज़रिए हम satellite की फ़ोटो ले सकते हैं और कैमरे से देख सकते हैं कि लकड़ियाँ अंतरिक्ष के वातावरण में कैसा व्यवहार कर रही हैं। इस satellite का वज़न 2.2 पाउंड है। इसे Arctic Astronautics द्वारा डिज़ाइन किया गया है। इस मिशन का उद्देश्य है कि ये जाना जा सके कि लकड़ियाँ अंतरिक्ष के वातावरण में, जैसे गर्मी, ठंडी, निर्वात और विकिरण में कैसा व्यवहार कर रही हैं, उन पर कैसा प्रभाव पड़ रहा है। इसलिए ये परीक्षण किया जा रहा है क्योंकि लकड़ी को अनफील्ड सूरज की रोशनी के पराबैंगनी विकिरण से काला होने की आशंका होती है और उनमें दरार भी पड़ सकते हैं, इसलिए ये परीक्षण किया जा रहा है। तो ये था इस वीडियो का end. Thanks for watching this video. Please like, subscribe and comment.